लगता है कि अब वो दिन भी दूर नहीं जब खबर आएगी अचानक से कि प्रियंका चोप्रा और निक जोनस ने शादी कर ली है जी हाँ, हाल ही में कुछ इसी खबर के पुष्टी होती दिख रही है और ये पुष्टी किसी और नहीं बलकी भारत फिल्म के डिरेक्टर अली अबbıyor है और ब्यांक चोपकर ने शादी के फ़ेलने के पुष्टी की है प्रियंका ने अपने बॉइफ्रेंड अमेरिके सिंगर निक जोनस के साथ शादी करने का फैसला कर लिया है और इसी वज़़े से वो इस फिल्म से बाहर हो गई है प्रियंका के जाने माने सिंगर निक जोनस के साथ अफेर को लेकर काफी चर्चा में है हाली में प्रियंका ने अपना 36 वा जंग दिन मनाया और निक की उम्र 25-26 साल है अलाएंगे 10 साल चोटे हैं लेकिन 10 साल चोटे बॉयर्फरेंड से शादी करने को तयार हो गई है प्रियंका चोटा माना जा रहा है कि हाली में जब इनके परिवार से निक मिले हैं तो इस मुलाकात के बाद उनके रिष्टी को हरी जणनी मिल गई है और इन बातों की पुष्टी सलमान खान स्टारर भारत फिल्म के डिरेक्टर अलियाबा जफर ने प्रियंका के फिल्म छोड़ने की खबर के साथ बताई है अलियाबा जफर ने ट्वीट किया और वो कहते हैं कि भारत का हिस्सा नहीं है अब प्रियंका उन्होंने अभी हमें अपने इस फैसले के बारे में बताया है अचानक से हम उनके लिए बहुत खुश हैं और उनके सुखल जीवन की काम ना करते हैं लेकिन इसी में उन्होंने निक का भी जिक्र किया वो लिखते हैं दोनों शादी करने वाले हैं वैसे अलियाबा जफर ने अपने ट्वीट में आगे ये भी लिखा है अब इसमें कोई शक नजर नहीं आता कि प्रियंका चोपरा निक से शादी कर रही है तो गुल मिला के बॉलिवूड की एक और बाला की ग्लैमरोस वैडिंग के लिए हो चाहिए तयार इस वीडियो में तरह है